Welcome back to my channel viewers. काफ़ी लोग कह रहे थे मैम रीट की क्लास लगाइए, रीट के लिए उर्दू पढ़ाइए, तो स्पेशली हम लोग इस क्लास में रीट के लिए क्वेश्चंस करेंगे, रीट के एग्ज़ाम की तैयारी करेंगे। लेकिन जो कोई भी यूपी टेट के एग्ज़ाम देने वाला हो या अदर कोई भी स्टेट का एग्ज़ाम देने वाला हो तो वो इस वीडियो को ज़रूर देख सकता है। इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट कवायद के क्वेश्चंस हैं। बाकी अगर आप कोई और कंपटीशन एग्ज़ाम देने वाले हैं जिसमें उर्दू आती है तो भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं, इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन के साथ। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे, आपको पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, जिस हर्फ पर ज़बर होता है, हर्फ यानी कि अल्फ़ाबेट, हिंदी में कहें तो अक्षर, जिस हर्फ पर ज़बर होता है उसे क्या कहते हैं? दो तीन पॉइंट याद रखिए, जैसे कि जिस हर्फ पर ज़बर होता है उसे बिल फतेह या फ़तेह कहते हैं। जिस हर्फ के नीचे ज़ेर होता है उसे बिल कसर कहते हैं। जिस हर्फ पर पेश होता है उसे ज़िम्मा कहते हैं। और जिस हर्फ पर तजदीद होती है उसे मुशद्दद कहते हैं। तो ये जो तीन चार पॉइंट है उसे याद रखिए। और एक बार और एक बात, जैसे कि जिस हर्फ पर कोई भी एराब होता है, जैसे कि एराब ज़ेर ज़बर पेश को एराब कहते हैं, उसे मुतहर्रिक कहते हैं। तो ये चीज़ याद रखिएगा। तो यहाँ पे क्या बोला है, जिस हर्फ पर ज़बर होता है उसे क्या कहते हैं? पहला ऑप्शन है फ़तेह कहते हैं, दूसरे दूसरा ऑप्शन है मफ्तू कहते हैं, या फिर तीसरा यहाँ पे क्या लिखा है ज़म कहते हैं, या फिर फोर्थ इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो ऑप्शन वन है वो बिल्कुल सही है, फ़तेह कहते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, दर्ज ज़ैल में कौन से एराब दुरुस्त हैं? अभी हम लोगों ने एराब को समझा। एराब क्या होते हैं? ज़ेर ज़बर पेश को एराब कहते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि दर्ज ज़ैल में कौन से एराब दुरुस्त हैं। यहाँ पे जो चार ऑप्शन आपको दिख रहे हैं उसमें हर्फ तो सेम है, लेकिन एराब की वजह से उसमें स्पेलिंग मिस्टेक है। यहाँ पे जो पहला ऑप्शन दिया है वो लिख, क्या लिखा है, इदक। सेकेंड ऑप्शन दिया है वो है अदक। थर्ड ऑप्शन दिया है वो है उदक, और फोर्थ ऑप्शन दिया है वो है इतकू। तो यहाँ पे जो करेक्ट स्पेलिंग है एराब की वजह से वो है सेकेंड, यानी कि अदक। क्वेश्चन नंबर थ्री है, जिस हर्फ पर तशदीद होती है उसे क्या कहते हैं? अभी हम लोगों ने पढ़ा था कि जिस हर्फ पर तशदीद होती है उसे मुशद्दद कहते हैं। तो यहाँ पे जो पहला ऑप्शन दिया है वो है मुशब्बा, दूसरा ऑप्शन है वो है मशदूद, तीसरा ऑप्शन है मुशब्बाबा, या फिर चौथा ऑप्शन है मुशद्दद। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है मुशद्दद, यानी कि ऑप्शन फोर सही है, मुशद्दद।
क्वेश्चन नंबर फोर है, मंदरजा ज़ैल में कौन सा इमला दुरुस्त है? यहाँ यानी यहाँ पे आपको चार स्पेलिंग दी है सुराही की, आपको बताना है कि कौन सी करेक्ट स्पेलिंग है। सुराही, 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 सुराही। जो छोटी सीन से सुराही लिखी है उसको क्रॉस कर दीजिए क्योंकि छोटी सीन से सुराही नहीं लिखी जाती है। अब यहाँ पे क्वेश्चन उठता है कि सुराही जब स्वा, स्वाद से लिखी जाती है, यहाँ पे एक लिखी गई है छोटी हे से और दूसरी लिखी गई है बड़े हे से, तो यहाँ पे जो हुरूफ हल्की वाले हे से यानी कि जो बड़ी हे से लिखी गई है वो करेक्ट स्पेलिंग है, यानी कि ऑप्शन थ्री यहाँ पे सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, लफ्ज़ मस्जिद की जमा है, यानी कि आपको प्लूरल बताना है मस्जिद का। पहला यहाँ पे है मस्जिदें, दूसरा है मसाजिदें, तीसरा है मसाजिद या फिर चौथा है मस्जिदों। तो यहाँ पे जो करेक्ट है वो है थर्ड मसाजिद। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, लफ्ज़ शौरा का वाहिद क्या है, यानी कि आपको अब इसमें सिंगुलर बताना है। तो पहला ऑप्शन दिया है यहाँ पे शायर, दूसरा ऑप्शन दिया है शेर, तीसरा ऑप्शन दिया है शायरों या फिर चौथा ऑप्शन दिया है शायरी। तो यहाँ पे करेक्ट है फर्स्ट ऑप्शन शायर, यानी कि शायर की जमा होती है शौरा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, जिसके ज़रिए किसी काम के करने या होने का इल्म हासिल होता है उसे क्या कहते हैं? पहला ऑप्शन है फ़ेल लाजिम, दूसरा ऑप्शन है फ़ेल मुतादी, तीसरा ऑप्शन है फ़ेल या फिर चौथा ऑप्शन है फ़ेल मजहूल। इसका आंसर देने से पहले हम लोग फ़ेल के बारे में जानकारी हासिल करेंगे कि फ़ेल क्या होता है, फ़ेल की क्या किस्में हैं। तो चलिए फ़ेल के बारे में पढ़ते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन के साथ। फ़ेल किसे कहते हैं? जवाब, फ़ेल वो है जिससे किसी काम का होना या ना होना पाया जाए, जैसे तमाशा शुरू हुआ, उसने खत लिखा, रेल चली वगैरह। यहाँ पे रेल चली यानी कि काम शुरू हुआ, रेल चली, तो यहाँ पे काम होने का पता चल रहा है। जैसे कि उसने खत लिखा, यहाँ पे वो खत लिख रहा है यानी कि काम शुरू हुआ, इसका पता चल रहा है, तो इसे फेल कहते हैं। अगला है फेल की कितने किस्में होती हैं। तो मायने के लिहाज से फेल की मंदरजा ज़ैल दो किस्में होती हैं। पहली क्या है फेल लाजिम, दूसरी है फेल मुताद्दी। अब हम लोग फेल लाजिम के बारे में पढ़ेंगे और फेल मुतादी के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि फेल लाजिम क्या है। सवाल उठता है कि फेल लाजिम क्या है। वो फेल है जिसका जुमला अमूमन फेल या फाइल के साथ मिलकर पूरा हो जाए, जैसे कि अहमद आया।
बच्चा सोया। यहाँ पे क्वेश्चन उठता है कि फ़ाइल क्या है? फ़ाइल किसे कहते हैं? फ़ाइल काम करने वाले को या जिससे काम सादिर हो उसे फ़ाइल कहते हैं। जुमले में वो लफ्ज़ जिससे पता चले कि उससे काम सादिर हुआ है, फ़ाइल कहलाता है। ये अल्फाज दीगर किसी भी काम करने वाले को फ़ाइल कहते हैं। मसलन जैसे कि पहला यहाँ पे एग्जाम्पल दिया है कि मोहन ने राजू को बहुत पीटा। सेकेंड एग्जाम्पल दिया है शेर को लोमड़ी खा गई, खा गया। मंदरजा बाला जुमलों में जो मोहन वर्ड है और जो शेर है, मोहन और शेर से काम सादिर हुआ है, लिहाजा ये फेल कहलाएं कहलाएंगे या फ़ाइल है। तो आप समझ गए होंगे कि फ़ेल लाजिम क्या है, फ़ाइल क्या है। अब क्वेश्चन उठता है कि फ़ेल मुतादी क्या है। जवाब, वो फ़ेल है जिसका जुमला बगैर मफ़ऊल के पूरा ना हो, जैसे राशिद ने खाना खाया, माली ने फूल तोड़ा वगैरह। इस तरह से इसमें जो इन जुमलों में जो खाना है और जो फूल हैं वो मफ़ऊल हैं, तो ध्यान रखिएगा मफ़ऊल क्या होते हैं। अगला जो है वो है मफ़ऊल किसे कहते हैं। तो मफ़ऊल वो इसम है जिस पर काम का असर पड़े। फ़ेल को अगर आप इंग्लिश में समझें तो उसे वर्ब कहते हैं और इस्म को नाउन कहते हैं। अगला क्वेश्चन है फ़ेल मजहूल किसे कहते हैं। वो फ़ेल जिसका फ़ाइल मालूम ना हो, जैसे कि ख़त लिखा गया, किताब पढ़ी गई। तो यहाँ पे हम लोग को नहीं पता है कि ख़त किसके द्वारा लिखा गया या किताब किसने पढ़ी, तो इन दोनों जुमलों में ख़त लिखने वाला मालूम नहीं है, किताब किसने पढ़ी मालूम नहीं, लिहाजा फ़ेल मजहूल है। फ़ेल मारूफ क्या है? वो फ़ेल है जिसका फ़ाइल मालूम हो, जैसे कि उसने ख़त लिखा, हमें अब मालूम है कि ख़त किसने लिखा है, किताब किसने पढ़ी यहाँ पे मालूम है, मुजीब ने किताब पढ़ी। ऊपर वाला क्या था, फ़ेल मजहूल क्या था, उसमें हम लोग को नहीं मालूम था कि ख़त किसने लिखा, किताब किसने पढ़ी, लेकिन फ़ेल मारूफ में हम लोग को मालूम होता है कि किताब किसने पढ़ी है या फिर ख़त किसने लिखा है। तो इसे क्या कहते हैं, जिसका फ़ाइल मालूम हो उससे फ़ेल मारूफ कहते हैं, जिसका फ़ाइल मालूम ना हो उसे फ़ेल मजहूल कहते हैं। अब हम लोग ज़माने के लिहाज से फ़ेल की किस्में जानेंगे। तो यहाँ पे क्या हेडिंग डली है, ज़माने के लिहाज से फ़ेल की मंदरजा ज़ैल किस्में हैं। पहला है फ़ेल माजी यानी कि प्रेजेंट यानी कि पास्ट टेंस, जैसे कि वो काम जो गुजरे हुए ज़माने में किया गया हो उसे फ़ेल माजी कहते हैं। जैसे कि वो पढ़ रहा था, उसने ख़त लिखा था, इस तरह से। फ़ेल हाल क्या होता है? फ़ेल हाल यानी कि प्रेजेंट टेंस वो फ़ेल है जो मौजूदा ज़माने में किया जा रहा हो, जैसे कि वो लिख रहा है, लड़कियां खेल रही हैं वगैरह। अगला थर्ड है फ़ेल मुस्तकबिल यानी कि फ्यूचर टेंस। अगर आप इंग्लिश में समझे तो फ्यूचर टेंस वो फ़ेल जो आने वाले ज़माने में किया जाएगा, जैसे कि वो ख़त लिखेगा, वो कल खेलेगा, इस तरह से।
प्रेजेंट टेंस की पहचान क्या होती है? जैसे कि ता, ती, ते हो या या फिर रहा, रही, रहे, इस तरह से आप सभी ने इंग्लिश और हिंदी में इसको पढ़ा हुआ होगा। I think आपको इसमें प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगला है फ़ेल मुज़ारे, यानी कि इसमें ज़माने हाल और ज़माने मुस्तकबिल दोनों की झलक पाई जाती है। जैसे कि एग्ज़ाम्पल, वो आए तो मैं जाऊं, अगर वो ना मिले तो आप आ जाएं, इस तरह से। अगला है फ़ेल अम्र। अम्र के मायने हुक्म के हैं। ये फ़ेल है जिसमें किसी काम के करने का हुक्म दिया जाए या दरख्वास्त की जाए। अगर आप इंग्लिश में समझें तो इम्परेटिव सेंटेंस, जिसमें जिस जिस सेंटेंस में ऑर्डर दिया जाता है या फिर रिक्वेस्ट की जाती है, तो यही है फ़ेल अम्र। अगला है जो है वो है फ़ेल नहीं, वो फ़ेल जिसमें किसी काम के लिए मना किया जाए, जैसे कि काम काम के ना करने को कहा जाए। हाँ, इसमें फ़ेल के साथ मत या ना आता है, जैसे कि मत जाओ, ये मत करो, आवाज़ मत करो, जिसमें मत आए या ना आए, तो इसे क्या कहते हैं? फ़ेल नहीं। तो अब हम लोगों ने इसके बारे फ़ेल के बारे में पढ़ लिया है। अब जो क्वेश्चन आए हैं उसको सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन था, जिसके ज़रिए किसी काम के करने या होने का इल्म हासिल होता है उसे क्या कहते हैं? पहला है फ़ेल लाजिम, सेकंड है फ़ेल मुतादी, या फिर थर्ड है फ़ेल, या फिर है फ़ेल मजहूल। तो इसका सही जवाब है फ़ेल, ऑप्शन थ्री। क्वेश्चन नंबर एट है, काम करने वाले को क्या कहते हैं? यहाँ पे होगा करने वाला, काम करने वाले को क्या कहते हैं? पहला है फ़ेल, दूसरा है फ़ाइल, या फिर तीसरा है मफऊल, या फिर फोर्थ है फ़ेल मुतादी। तो इसका सही जवाब है फ़ाइल। क्वेश्चन नंबर टेन है, अहमद ने किताब पढ़ी, कौन सा फ़ेल है? पहला है फ़ेल लाजिम, सेकंड है फ़ेल नहीं, थर्ड है फ़ेल मारूफ, या फिर फोर्थ है फ़ेल मुतादी। तो यहाँ पे इसका सही जवाब है वो है फ़ेल मारूफ। इसमें क्या हो रहा है, काम करने वाले का पता है कि किसने किताब पढ़ी है, अहमद ने, इसलिए यहाँ पे क्या सही जवाब है वो है फ़ेल मारूफ, यानी कि ऑप्शन जो सेकंड है वो बिल्कुल सही है, फ़ेल मारूफ। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, वो फ़ेल जो काम का करना नहीं सिर्फ होना जाहिर करता है उसे क्या कहते हैं? पहला है फ़ेल नाकिस, सेकंड है फ़ेल मजहूल, थर्ड है फ़ेल अम्र, या फिर फ़ेल लाजिम। तो यहाँ पे इसका सही जवाब है वो है ऑप्शन सेकंड फ़ेल मजहूल। अगला क्वेश्चन है, साख्त के एतबार से लफ्ज़ की कितनी किस्में हैं? तो साख्त साख्त के एतबार से लफ्ज़ की दो किस्में होती हैं, पहला कलमा, दूसरा मोहमल। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ज़ैल में से मुफर्रिद, मुफर्रिद मतलब सिंगुलर कौन सा है? पहला है गुलस्त गुलिस्तां, या फिर सेकंड है आबोगुल, या फिर थर्ड है शौहर, या फिर फोर्थ है खूबसूरत। तो इसमें जो शौहर वर्ड है वो है सिंग, वो है सिंगुलर यानी कि मुफर्रिद। यहाँ पे मुफर्रिद पूछा था, मुफर्रिद लफ्ज़ कौन सा है, कौन सा है? तो वो है ऑप्शन थ्री शौहर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, इनमें कौन मुरक्कब लफ्ज़ है? मुरक्कब लफ्ज़ क्या होते हैं? जो दो या दो से ज़्यादा हरूफ से मिलकर जो लफ्ज़ बनते हैं उसे मुरक्कब लफ्ज़ कहते हैं। यहाँ पे पहला ऑप्शन दिया है ईमानदार, सेकंड ऑप्शन दिया है शाम, थर्ड ऑप्शन दिया है रोज़, या फिर फोर्थ ऑप्शन दिया है हाथ। तो शाम आ, शाम तो एक ही एक ही लफ्ज़ है। यहाँ पे जो ईमानदार है वो दो दो हरूफ से मिलके बना है। पहला क्या है? ईमान प्लस दार, इसलिए यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन वन ईमानदार। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, लफ्ज़ इसरार की मायनी ज़ैल में कौन सी है? पहला है राज, दूसरा है ज़िद, तीसरा है इल्तिजा, या फिर फोर्थ है खुशामद। तो इसमें सही जवाब है ज़िद, इसरार यानी कि ज़िद। अगला क्वेश्चन है, सूरज का मुतरादिफ क्या है? पहला है पहला है महताब, सेकंड है कमर, या फिर थर्ड है नैयर, या फिर फोर्थ है माँ। तो इसका सही जवाब है महताब। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो, आपको अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि ये जिसको भी ज़रूरत हो वहाँ तक ये वीडियो पहुँच जाए।